गाइस आज की वीडियो का जो हमारा टॉपिक रहेगा हम उसमें सीखेंगे कि देखो इसे क्लिक करने के बाद background change हो रहा है, देख सकते हो आप। एक चीज़ नोटिस करो
नहीं।
ये कि हम इसे क्रिएट करेंगे with the help of with the simple coding, ठीक है, ज़्यादा कुछ नहीं है। अब इस चीज़ को सीधा डायरेक्ट क्रिएट करते हैं।
Bye bye, tata, good bye, गया।
देन इस चीज़ को क्रिएट करने के लिए सबसे पहले मैं अपने कोड एडिटर में आ चुका हूँ। यहाँ पर जो मेरी मार्कअप है इसमें पहले बेसिक सिंटैक्स लिखा, देन उसके बाद टाइटल दिया, जैसे मैंने changing background on click, means मैं एक button को क्लिक करूँ तो उसका background change हो उस पर। एंड देन टाइटल के बाद लिंक करनी होती है अपनी style dot C S S. Style dot C S S में आप ये देख सकते हो एज यूजुअल यहाँ पर मैंने कुछ नहीं रखा। देन बॉडी की बात करते हैं। बॉडी के अंदर मैं एक सबसे पहले button क्रिएट करूँगा जिसकी आईडी होगी बी टी एन। एंटर करो और यहाँ पर आप लिख दो, जैसे कि मैंने लिखा क्लिक मी। अब इसे करने के बाद इसे ओपन कर लो अपने लाइव सर्वर भी, जो भी आपके पास लाइव सर्वर है। राइट लाइव सर्वर को अचीव करने का तरीका, आप राइट क्लिक करो और थर्ड लास्ट ऑप्शन आता है ओपन विद लाइव सर्वर। जब तक आपने एक्सटेंशन लाइव सर्वर डाउनलोड नहीं करी है ये ऑप्शन नहीं दिखाई देगा और यहाँ नीचे पे भी दिखाई दे रहा है। देन आप ये देख सकते हो कि मेरा लाइव सर्वर ओपन हो चुका है। इसे थोड़ा श्रिंक कर देता हूँ। अब इस चीज़ को मुझे स्टाइल करना है, जो ये मेरा क्लिक मी button है। स्टाइल डॉट सी एस एस की बात करते हैं। यहाँ पर मैंने कुछ नहीं लिखा और इसे थोड़ा छोटा करता हूँ, मीन्स बिल्कुल ही छोटा भी नहीं इतना है। यहाँ पर लिखता हूँ सबसे पहले बॉडी। बॉडी के अंदर हमारा रहता है कि पहले बाहर से खिसकाव वो होगा ज़ीरो, अंदर से खिसकाव होगा zero, font family will be sans serif, means आप की किस तरह की लिखावट चाहते हो वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। एंड देन यहाँ पर बॉक्स साइजिंग दे देता हूँ मैं बॉर्डर बॉक्स। एंड देन यहाँ पर एक background दूंगा। background अभी के लिए तो कमेंट कर देता हूँ कि background मैं एक पर्टिकुलर वेबसाइट से दूंगा, फिर आप कहोगे कि आपने background एकदम कैसे दे दिया। अब मैं चाहता हूँ कि जो मेरा button है इस चीज़ को मैं सेंटर, तो इसके लिए यहाँ पर तीन मैजिकल प्रॉपर्टीज़ होती हैं। सबसे पहला होता है display will be flex, then उसके बाद होता है align item will be centre, justify content will be centre. तो इन तीन प्रॉपर्टी की वजह से जो भी चीज़ है, मतलब जो भी बॉडी के अंदर है वो सेंटर में आ जाना चाहिए। बट आप कहोगे ये तो टॉप पे है, बट एक और चीज़ याद रखनी है, यहाँ पर आपको एक हाइट भी डिफाइन करनी होती है जो मैंने दी हंड्रेड वी एच, मीन्स जितनी भी हाइट इसे एक बार में मिल रही है। तो इसका सेंटर ढूंढ के ये यहाँ आ चुका है click me button. And then अब इस button को स्टाइल करना है। button को स्टाइल करने के लिए यहाँ पर button, इसके अंदर सबसे पहले मैं विड्थ दे देता हूँ वन फिफ्टी पिक्सल, मीन्स, अ, थोड़ी सी बड़ी, अ, हाइट मतलब विड्थ है। एंड देन हाइट दी सिक्सटी पिक्सल। एंड आप इसका background change कर सकते हो, जैसे कि मैंने हैश ई ई रखा जो कि स्मोक कलर का है, तो आप देख पा रहे होगे। ये देखो जो ये ब्लैक कलर का बॉर्डर्स आ रहा है ना, इसे हटाने के लिए यहाँ पर लिखो border will be none. And then आप इस पर, अ, बेफजूल की आउटलाइन भी नहीं चाहते तो यहाँ पर, अ, नन।
ठीक है। अब जैसे कि आप इस पर क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद आप चाहते हो कि इसका फ़ॉन्ट साइज़ भी थोड़ा बड़ा दिखे, बिकॉज ऐसा तो दिख नहीं रहा, तो यहाँ पर फ़ॉन्ट साइज़ लिख देता हूँ लेट सपोज 17 पिक्सल। जब आप 17 पिक्सल करोगे थोड़ा सा बड़ा हो चुका है। एंड देन यहाँ पर मैं एक ट्रांजिशन भी चाहता हूँ, ट्रांजिशन विल बी 0.5 सेकंड का होगा जब ये ग्रे से ब्लू कलर में आएगा, तो वो बात, बात की बात है, ये क्लिक मी बटन के अंदर। एंड देन इसके बाद मैं यहाँ पर दे देता हूँ अगली property, cursor will be pointer, means जब इस पर होवर करे देन ये चीज़ एक हाथ में बदल जाए जब इस पर आए, ठीक है। ये कर्सर पॉइंटर की प्रॉपर्टी है। देन आप देना चाहो यहाँ पर हो सकता है box shadow will be zero comma zero, means zero from X axis, zero from Y axis, ten pixel का blur and then R G B A दे देता हूँ मैं इसे ऑल्ट जेड करके zero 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 point five, zero point five तो जब भी ज़्यादा कह दिया, आप यहाँ पर 0.3 रखो कि थोड़ा अच्छा दिखेगा। तो आप ये देख सकते हो इसके वो साइड में बॉक्स शेडो भी ऐड हो चुकी है। अब मैं चाहता हूँ कि जब मैं अपने बटन को होवर करूँ तो होवर क्लास भी ऐड करना चाहता हूँ, तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ बटन स्लैश होवर। जब आप ये करो देन इसका जो बैकग्राउंड हो zero three A one F F and then इसका जो कलर है वो हो जाए वाइट। देन इससे क्या होगा कि आप क्या असर पड़ गया, तो आप देखो जैसे कि मैं इसे होवर कर रहा हूँ देन ये जो बटन है इस पर क्या असर आ रहा है आप देख पा रहे होगे। बट मैं चाहता हूँ कि जब इस चीज़ पर आए तो यहाँ पर जो मेरी बॉक्स शेडो होगी वो हो जाए नन, ठीक है। अब नन करने के बाद आप ये देख पा रहे हो कि जब, जब तक इसके ऊपर होवर नहीं करता तब तक इसकी बॉक्स शेडो बनी रहती है, होवर करने पे बॉक्स शेडो हटती है। अब इसे कैंसिल करते हैं। अब जावास्क्रिप्ट का पार्ट आएगा तो उसको क्रिएट करने के लिए यहाँ पर स्क्रिप्ट लिखना चाहता हूँ। स्क्रिप्ट के अंदर क्या होगा बिल्कुल बेसिक से बता के चलूँगा। सबसे पहले एक एरे क्रिएट करेंगे। तो एरे क्या है, मतलब वेर नहीं, सॉरी लेट, लेट करता हूँ मैं एक एरे वन, एरे टू या वन जो भी है आपके ऊपर डिपेंड करता है। एरे को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं 1 2 3 4 आप कैसे हैं, collection of homogeneous data types is known as, elements is known as array, है ना। एरे जैसे कि यहाँ पर मैंने अभी सेमी कॉलम डाला और इस चीज़ को आपको लेट सपोज 6 बार मैं इसे कॉपी करूँगा एक्स्ट्रा, 1 2 3 4 5 6, 6 के बाद इसे क्रॉस करना है एंड टर्मिनेट किया है इस विंडो को। एक चीज़ थी जो मेरा स्टाइल डॉट सी एस एस, इस चीज़ को कमेंटेड आउट करते हैं और बैकग्राउंड मैंने दे दिया, बैकग्राउंड था, अभी बैकग्राउंड इसके लिए भी अच्छा सा सेलेक्ट करेंगे। तो इसे ओपन करते हैं अपने लाइव सर्वर से, ओपन करो लाइव सर्वर से या फिर नीचे यहाँ पर जो है उससे। तो आप देख पा रहे होगे कि ये मेरा चीज़ है और यहाँ पर इंस्पेक्ट कर दो इसे। इंस्पेक्ट करने के बाद देन आप ये देख पाओगे कंसोल के अंदर लाइव सर्वर ओपन हो चुका है। और इस चीज़ को कुछ मैं इस तरह से, सॉरी ये वाला नहीं, इस चीज़ को थोड़ा श्रिंक करता हूँ कि मेरे जो मेरा कोड एडिटर है इससे थोड़ी जगह मिले। एरे के अंदर यहाँ पर मैं सबसे पहले लिखता हूँ फ्लैट यू आई कलर्स। जैसे ही आप फ्लैट यू आई कलर्स लिखोगे तो आपके सामने कुछ ऐसा टेम्पलेट आ जाएगा। आप इस पर क्लिक करना सिंपली, ये स्मोक वाला कलर कॉपी करना, कॉपी करने के बाद जस्ट पेस्ट कर देना। आप ये देख पाओगे कि जो ये इसका बैकग्राउंड है वो हमारा चेंज हो चुका है। एफ ट्वेल्व करो, वापस इंस्पेक्ट करना है, है ना।
अब सीधा जो ये मेरे background color है इसे मैं as a array element use करूँगा, कि मतलब ये जो हेक्स कोड है, जो मेरा हेक्स कोड मैं अभी कॉपी कर रहा हूँ, इन चीज़ को यहाँ पर सीधा पेस्ट करना है। ब्लू कलर नहीं, ये वाला नहीं। अब ये देखो, ये मेरे एरे के अंदर सा, टोटल सात एलिमेंट्स हैं, टोटल सात एलिमेंट है। इंडेक्स ज़ीरो पे ये है, वन पे ये है, टू पे ये है, थ्री पे ये है, फोर पे ये है, फाइव पे ये है, सिक्स पे ये है, है ना। टोटल सिक्स इंडेक्सेस है इसके अंदर। पहले मैं चेक करता हूँ कि मेरा कंसोल चल भी रहा है कि नहीं चल रहा। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर लिखा कंसोल डॉट लॉग, इसके अंदर मैं सिंपल लिख देता हूँ हाई, कि चेक करने के लिए ये काम कर नहीं कर रहा। देखो आप ये देख रहे होगे कि यहाँ पर लिखा आ रहा है हाई। अब देन इसके बाद इसको कमेंटेड आउट कर देता हूँ। कमेंट करने के बाद मैं एक और चीज़ बनाता हूँ जिससे मैं कहता हूँ आई, आई इनिशियली ज़ीरो रहेगा। इसमें टोटल सिक्स इंडेक्स है, आप यहाँ देख सकते हो। टोटल मेरे पास अभी इनिशियली कितने हैं, सिक्स इंडेक्सेस हैं। देन अभी मैं क्या करता हूँ कि पहले मैं सेलेक्ट करता हूँ, अ, एक एलिमेंट को, get element by ID. ID क्या होगी मेरी, बी टी एन। आप ये देख पा रहे होगे, सिंपल सा बी टी एन मैंने कॉपी किया यहाँ पर, एंड देन डॉट। अब मैं क्या चाहता हूँ, ऐड इवेंट लिसनर, मतलब जब मैं इस पर क्लिक करूँ या फिर कुछ भी करूँ, होवर करूँ, तो एक इवेंट चलना चाहिए। इवेंट में लिखता हूँ मैं क्लिक। क्लिक के अंदर जब ये क्लिक हो देन एक फंक्शन रन होगा। तो आप ये jQuery की मदद से भी कर सकते थे, ऐसी बात नहीं है कि इससे ही ज़्यादा आसान पड़ रहा था, बट मैं चाहता था सिंपल रखना। अब मैं देखता हूँ कि ये एक्चुअली काम कर भी रहा है नहीं कर रहा। तो मेरे को करना क्या है कि जो मैंने ये कंसोल की स्टेटमेंट लिखी थी इसे डबल करना और यहाँ पर ले आना, ठीक है। अब यहाँ पर मैं इसे वापस नॉन कमेंट कर देता हूँ। जैसे कि मैं इस पर क्लिक करूँगा तो आप ये देख पा रहे हो कि हाई आ रहा है। जितनी बार क्लिक कर रहा हूँ उतनी बार ये। अब इसे रिफ्रेश करने पे इनिशियली ये एक बार भी नहीं है, अभी एक बार रखा है, ठीक है। अब इसे सीधा कमेंट कर देते हैं वापस। कमेंट करने के बाद यहाँ पर मैं चाहता हूँ कि जो मेरा, अ, डॉक्यूमेंट, सबसे पहले मैं सेलेक्ट करता हूँ डॉक्यूमेंट डॉट बॉडी, जो मेरी इंटायर बॉडी है, मतलब जो वेब पेज के इंटायर बॉडी है जिसका background ये ग्रे सा है, इसका डॉट डॉट करके मैंने इस, इसे स्टाइल करना चाहता हूँ। स्टाइल कैसे क्या करना चाहता हूँ, इसमें मैं background, और background की वैल्यू होगी जो एरे ज़ीरो की, एरे वन आइटा। देखो इनिशियली तो ये ज़ीरो है और इ-, देखो इस चीज़ को ये इंडिकेट करेगा। अब देखो जैसे कि मैं क्लिक करूँगा तो इसका background ब्लैक हो चुका है बिकॉज ये पहली वाली स्टेटमेंट रन हुई है। अब मैं क्या चाहता हूँ कि इसकी वैल्यू प्लस प्लस हो, मीन्स अब ये इंडेक्स ज़ीरो से, मतलब एक लूप चल रहा है, अभी तो ज़ीरो थी, यहाँ पर ज़ीरो है और यहाँ पर वन हो गई। वन मीन्स इस वाले को इंडिकेट कर रहा है। जब ये वापस आएगा तो एरे वन मीन्स अगला कलर को इंडिकेट करेगा और इस बॉडी में ये आ जाएगा। अब मैं चाहता हूँ कि जब एक, एक कंडीशन तो आएगी कि देखो एरे के अंदर टोटल छः इंडेक्स हैं, ज़ीरो से छः मीन्स टोटल सेवन एलिमेंट्स हैं। जब इंडेक्स सेवन आ जाएगा इसका मीन्स है कि अब आगे एरे, एरे के अंदर एलिमेंट है ही नहीं, ठीक है। आप कैसे बताओगे, तो इसके लिए मैं यहाँ पे लिखूँ कि इफ़ जो हमारा आई है, आई मीन्स अभी देखो इसमें मैं एक्सेप्शन ले रहा हूँ कि जब ये पूरा स-, व-, सात बार राउंड हो चुका है, आई की वैल्यू यहाँ पर लेट सपोज कर लो अभी के लिए, तभी आपको समझने में आसान होगी। लेट सपोज करो सेवन है, ठीक है। अब क्या करता हूँ कि जो ये आई की वैल्यू लेस देन या ग्रेटर देन जो बड़ी हो गई किससे, एरे वन डॉट लेंथ से, तो इसका मतलब क्या है कि एरे का जो लेंथ है, लेंथ कितनी है, सेवन है। जो ये इसकी वैल्यू जैसे कि मेरी एट है, मतलब एट हो गई, एट हो गई, देन क्या करे, ये आई की वैल्यू वापस कर दे ज़ीरो, ठीक है। अभी आप कहोगे कि बहुत लोग कहेंगे कि यार ये बेस्ट मेथड नहीं था जो तूने कहा, ठीक है, मतलब बहुत मेथड हो सकते हैं। देखो मैं क्लिक कर रहा हूँ तो इसका background change होते जा रहा है, ये तो पहला मेथड था, ठीक है। सीधा कमेंट कर देता हूँ इसे, एंड देन इसका दूसरा मेथड जो होता है वो ये कि if I is less than array one dot length then इसमें वैल्यू हो जाए प्लस प्लस आइटा, अदरवाइज इसमें वैल्यू हो जाए ज़ीरो, ठीक है। वही कहने का मतलब है दस तरीके हो सकते हैं, बस इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी थोड़ी कम लगेगी, आप ये देख सकते हो। अब देखो यही था बेसिक सिंटैक्स, जो जितनी भी प्रॉपर्टीज़ थी, जो आपको कुछ भी इस वीडियो से कुछ भी सीखने को मिला हो या फिर कुछ भी इंजॉयबल लगता हो मेरी वीडियो देख के, then please like share and comment, because ऐसे ही वीडियो का कंटेंट मैं अपने इस वीडियो ट्यूटोरियल में लाते रहता हूँ। मेरे को पता है यार ज़्यादातर सब्सक्राइब करते नहीं यार, करो प्लीज़, बिकॉज इस कंटेंट को चाहिए भाई। मैंने देखा है सात दिनों में मेरे व्यूअर्स मतलब जितने भी देखते थे पर एवरेज वो भी गिर रहे हैं, है ना, और सब्सक्रिप्शन घट ही रहा है। प्लीज़ आप प्लीज़ इस वीडियो की चैनल की हेल्प करो। Thank you.